हमें एक सिलेंड्रिकल वुडन पाइप गिवन है, कुछ ऐसे मान लेते हैं उसको। जो पाइप होती है मेरी, वो अंदर से हॉलो होती है, यानी खोखली होती है। तो ये जो वाइट वाला पोर्शन है, ये खोखला वाला पोर्शन है, हॉलो वाला पोर्शन। मुझे इनर डायमीटर गिवन है 24 सेंटीमीटर, यानी ये जो वाइट वाला पोर्शन है, इसका डायमीटर है 24 सेंटीमीटर। इसको मैं D2 मान लेता हूँ। आउटर डायमीटर गिवन है 28 सेंटीमीटर, यानी इस पूरा पोर्शन का गिवन है 28 सेंटीमीटर। लेंथ ऑफ पाइप यानी हाइट ऑफ सिलेंडर गिवन है 35 सेंटीमीटर। हमें यहाँ पे मास ऑफ पाइप निकालनी है। मैं नोटिस करूँ ये पाइप दो सिलेंडर से बनी है। एक मेरा आउटर सिलेंडर जिसका डायमीटर है 28 सेंटीमीटर, हाइट है 35 सेंटीमीटर, और एक इनर सिलेंडर जिसका डायमीटर है D2 यानी 24 सेंटीमीटर और हाइट है 35 सेंटीमीटर। हमें मास ऑफ पाइप निकालनी है। अगर 1 सेंटीमीटर क्यूब वुड का मास है 0.6 ग्राम, यहाँ पे सेंटीमीटर क्यूब की बात हो रही है यानी वॉल्यूम की बात हो रही है, तो हमें मास निकालने के लिए पहले वॉल्यूम ऑफ पाइप निकालनी पड़ेगी। अब यहाँ वॉल्यूम ऑफ पाइप होगी volume of outer cylinder minus of volume of inner cylinder, क्योंकि ये खोखली है अंदर से। मैं ये दोनों अलग अलग निकालता हूँ। आउटर सिलेंडर की बात करें तो रेडियस ऑफ आउटर सिलेंडर होगा diameter of outer cylinder by two, यानी 28 बाई टू फोर्टीन सेंटीमीटर, और हाइट है हमारी 35 सेंटीमीटर, तो इसका वॉल्यूम होगा पाई आर स्क्वायर एच। यहाँ पे आर की वैल्यू मैं आर वन डालता हूँ 14 सेंटीमीटर, एच की वैल्यू 35, तो ये कुछ ऐसा आ जाएगा। इसको हम ऐसे का ऐसे ही रहने देते हैं। मैं इनर सिलेंडर का निकालता हूँ पहले वॉल्यूम। इसका रेडियस होगा diameter of inner cylinder by two, यानी 24 बाई टू ट्वेल्व सेंटीमीटर। इसकी हाइट सेम है 35 सेंटीमीटर, तो इसका वॉल्यूम होगा pi R two square H. R two की वैल्यू पुट करता हूँ 12, एच की 35, तो इसका वॉल्यूम कुछ ऐसा आता है। तो वॉल्यूम ऑफ पाइप होगी मेरी दिस माइनस दिस। हम नोटिस करें यहाँ पे पाई और 35 दोनों में आ रहा है, तो मैं इसको कॉमन निकाल लेता हूँ। यहाँ से बचेगा 14 का स्क्वायर, यहाँ से 12 का स्क्वायर। अब यहाँ पे मैं A square minus B square की प्रॉपर्टी लगाता हूँ। ये होगा A minus B, A plus B. Pi की वैल्यू पुट करता हूँ twenty two by seven. Fourteen minus twelve होगा मेरा टू, फोर्टीन प्लस ट्वेल्व होगा ट्वेंटी सिक्स, और यहाँ सेवन और थर्टी फाइव कैंसिल होके फाइव बचेगा, तो ये कुछ ऐसा आ जाएगा। इसे हम सॉल्व करें तो मेरा वॉल्यूम कुछ ऐसा आता है। अब हमें मास निकालना है। पता है हमें कि वन सेंटीमीटर क्यूब का मास है पॉइंट सिक्स ग्राम, तो इतने सेंटीमीटर क्यूब का होगा five seven two zero into point six, यानी इसको हम केजी में लिखते हैं क्योंकि यहाँ पे आंसर में केजी में गिवन है, तो ये मेरा आएगा three point four three two K G.